Hello dear students, I welcome you all on AEC Plus digital platform of advance engineering classes. आप सभी का फिर से स्वागत है शौर्य सीरीज के अंदर, जिसमें हम fluid mechanics के क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कर रहे हैं। यहाँ पर हर प्रकार के क्वेश्चंस जो SSC JE mains के नए एग्जाम पैटर्न में आ सकते हैं, वो सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस एफएम के सभी टॉपिक्स को मैं कवर करता हुआ चलूंगा। आपको सिर्फ क्या करना है, कॉपी पेन लेकर साथ में जब तक सेशन चल रहा है तब तक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, नए पॉइंट, स्पेशल पॉइंट, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स आपको दिखती हैं, उनको आप नोट डाउन करें। और <clears throat> साथ में जो fluid mechanics के आपके शॉर्ट नोट्स होंगे, ठीक है, उनको आप रिवाइज करते चलें। तो आपका पूरा fluid mechanics यहाँ पर SSC JE mains के लिए मैं आपका रेडी करा दूंगा। अगर आपको कांस्टेंट सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है कि सर आप ही हमारा रिवीजन भी करा दीजिए, तो उसके लिए AEC Plus application में प्रैक्टिस प्लस रिवीजन बैच है, जहां पर आपको 200 प्लस आवर्स के lectures मॉड्यूल, 3000 प्लस क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेशन, टोटल 100, uh, नंबर ऑफ टेस्ट की टेस्ट सीरीज, जिसमें 20 फुल लेंथ एंड 80 सब्जेक्टिव टेस्ट हैं। चूंकि एग्जाम पैटर्न नया है तो 10 फुल लेंथ से काम नहीं चलेगा, 20 फुल लेंथ तो आपको कंपलसरी है देना, तभी आपको एक अच्छी सफिशिएंट प्रिपरेशन हो पाएगी। ठीक, और ये जो दोनों लेक्चर मॉड्यूल्स हैं, जो प्रैक्टिस सेशन, इनके Pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आप एंड टाइम पे रिवाइज भी कर पाए। लैपटॉप पे एक्सेस कर सकते हैं, मोबाइल पे, दोनों पे, और साथ में ऑफलाइन डाउनलोड की फैसिलिटी भी अवेलेबल है कि आप वीडियोस को डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर। सो, आगे बढ़ते हैं सेशन के अंदर। हमारा सबसे, आ, आज का fluid mechanics का फोर्थ लेक्चर है। टॉपिक है laminar flow and turbulent flow से क्वेश्चन इस सेशन के अंदर है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, for laminar flow in a pipe carrying given discharge the height of the surface roughness is doubled. In such a case Darcy Weisbach friction factor will be. देखिए आपको ये स-, इसमें याद रखना है कि अगर हमारा जो फ्लो है वो लेमिनार फ्लो है, विस्कस फ्लो है, तो ऐसे केस में जो हमारे पास डार्सी विस्बैक फ्रिक्शन फैक्टर है, जिसको हम कैपिटल एफ से रिप्रेजेंट करते हैं, it is the function of Reynold number only, वो सरफेस रफनेस का फंक्शन नहीं है। वहीं पर जो टर्ब्यूलेंट फ्लो होता है, टर्ब्यूलेंट फ्लो के केस में जो हमारे पास फ्रिक्शन फैक्टर है वो आपका फंक्शन है रेनॉल्ड नंबर का भी, और साथ में सरफेस रफनेस जो होता है हमारे पास, जिसको हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, सरफेस रफनेस की height, average height of roughness के, उस पर डिपेंड करता है। तो टर्ब्यूलेंट फ्लो में इस पे फर्क पड़ेगा, लेमिनार फ्लो में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो सही आंसर क्या होगा? A answer, remain unchanged. Next question पे आते हैं। Laminar flow of oil between the two points of given pipeline is doubled. Laminar flow है, दो पॉइंट के बीच में जो हो रहा है उसे डबल कर दिया, तो पावर कंजम्पशन जो है is increase to 4 times the original power. Power consumption जो है वो 4 टाइम्स हो जाएगा ओरिजिनल पावर के।
ठीक है, इसको हम समझते हैं। दूसरा रीजन दे रखा है यहाँ पे, लेमिनार फ्लो अगर सर्कुलर पाइप के बीच में होता है तो head loss varies directly as the discharge. तो मैं आपको लेमिनार फ्लो में जो सभी टर्म्स के बीच में इंटरडिपेंडेंसी वो बता देता हूं। अगर आपको लेमिनार फ्लो का क्वेश्चन बोला है और लेमिनार फ्लो में आपसे बोलता है कि जो एनर्जी लॉस है, हेड लॉस है, वो डिस्चार्ज की कितनी पावर पे डिपेंड करता है, तो डिस्चार्ज की पावर वन पे डिपेंड करता है। आपसे अगर पूछे कि एनर्जी लॉस लेमिनार फ्लो में डायामीटर की कितनी पावर पे डिपेंड करता है, तो इनवर्स पावर फोर पे डिपेंड करता है। और आपसे पूछे कि जो पावर कंजम्पशन होता है लेमिनार फ्लो के अंदर, पावर कंज्यूम्ड जो होती है वो एनर्जी लॉस के कितने उस पे डिपेंड करता है, मतलब डिस्चार्ज के, तो वो डिस्चार्ज की पावर टू पे डिपेंड करता है। क्लियर है यहां तक? पावर कंजम्प का फॉर्मूला आपको पता होगा, पावर लॉस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है M dot G H F. तो एक तो यहां पर एच एफ के अंदर क्यू आ गया, तो एक तो क्यू की पावर वन वो हो गया, और एम डॉट जो होता है मास फ्लो रेट वो भी हमारे पास होता है रो क्यू, इसलिए पावर कंज्यूम किसके बराबर हो गया, रो क्यू स्क्वायर, मतलब पावर डिस्चार्ज की पावर टू पे डिपेंड करेगा। अब इन्होंने <clears throat> बोला है कि अगर फ्लो, फ्लो मतलब डिस्चार्ज, डिस्चार्ज को अगर मैं टू टाइम्स कर दूं तो ऑब्वियस सी बात है पावर कितना हो जाएगा फोर टाइम्स, और वो भी यही बोल रहा है, मतलब सही है। और रीजन क्या दे रहा है, क्योंकि एनर्जी लॉस डिस्चार्ज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये बात भी सही है, क्योंकि पावर में आ रहा है M dot G H F और ये पावर वन और इसमें भी एक पावर वन, उससे बन गया पावर टू, मतलब दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है और आर उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, ये ध्यान रखना, इससे काफी क्वेश्चंस आएंगे, ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Next is in the equation H F is equal to F L V square upon two G D for laminar flow through the pipe. The term V, mean velocity is given by V बराबर P1 minus P2 R square upon eight mu L। ठीक है, तो अगर HF बराबर F L V square upon two G D है, ये हमारे पास डार्सीज लॉ है, और इसमें आप ये भी जानते हैं कि अगर हम इससे इक्वेट करें डार्सीज लॉ से, तो हमारे पास जो मीन वेलोसिटी है उसका फॉर्मूला ये बनेगा, इसको हम चेक कर सकते हैं। ठीक है, कैसे चेक करेंगे? एक तो हम डार्सी लॉ के द्वारा चेक कर सकते हैं। डार्सी लॉ में कैसे चेक करेंगे? एच एफ बराबर कितना होता है, F L V square upon two G D. तो ये हो गया हमारे पास कितना, एनर्जी लॉस।
ठीक है, अब यहां पर साथ में एच एफ को हम क्या बोल सकते हैं, हेड लॉस को क्या बोल सकते हैं, P one minus P two upon rho g, और बराबर ये हो जाएगा F L V square upon two G D. ठीक है, एनर्जी लॉस क्या होता है आपका, प्रेशर हेड हॉरिजॉन्टल पाइप अगर है तो, तो यहां से हमारे पास जी से जी कैंसिल हो जाएगा। अब ये हो गया हमारे पास P one minus P two upon rho, और फ्रिक्शन फैक्टर का जो फॉर्मूला है वो होता है 64 के अपॉन में आर ई, और रेनॉल्ड नंबर होता है rho V D upon mu, तो म्यू आ जाएगा ऊपर इंटू एल, और ये आ गई एवरेज वेलोसिटी, और नीचे क्या बच गया यहाँ पर 2 बच गया, और एक और क्या बच गया हमारे पास डी बच गया। इससे जब सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे रो से रो क्या हो गया, कैंसिल हो गया, we square से ये we cancel हो गया। अब हमारे पास टर्म क्या बची, 2 से अगर देखेंगे तो ये जाएगा हमारे पास 32 टाइम्स। तो अगर हमें मीन वेलोसिटी देखना है तो मीन वेलोसिटी v का फॉर्मूला क्या बनेगा, P1 one minus P two, एक तो ये आ गया, d स्क्वायर हो जाएगा। यहां पर रेडियस के फॉर्म में पूछा है, रेडियस के फॉर्म में करेंगे तो d कितना होता है, 2 टाइम्स दी रेडियस, तो d स्क्वायर मतलब ये हो जाएगा फोर आर स्क्वायर, ठीक है, फोर आर स्क्वायर ये जाएगा ऊपर, डिवाइडेड बाय नीचे क्या आएगा 32, और साथ में एक बचेगा म्यू और एक बचेगा एल। अब 4 से 32 गया तो 8 टाइम्स, मतलब यहां पर हमारे पास एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला कितना आ गया, ये आ जाएगा P1 one minus P two into R square upon eight mu L. ठीक है, अब जरा देखो इन्होंने क्या बोला है, P1 one minus P two R square upon eight mu L, मतलब ये करेक्ट है, सही स्टेटमेंट है। आगे बोल रहा है the term F friction factor in the above equation equal 64 upon R E where R E is the Reynold number. ठीक है, मतलब कि फ्रिक्शन फैक्टर जो है वो 64 अपॉन आर ई है, तो ये बात भी सही है। ठीक है, तो यहां पर ये लेमिनार फ्लो की बात है, तो लेमिनार फ्लो में तो 64 अपॉन आर ई होता है, और इसीलिए हमारे पास टर्म ये, ये वाली बनी है, है ना। इसमें एक और चीज आपको समझना है, ऐसे नहीं करना है तो आप इसको हेगन पॉइजले हमारे पास जो इक्वेशन है उससे भी हम कर सकते हैं। वहां पे होता है एच एफ बराबर 32 mu V L upon rho G D square, इससे भी आप कर सकते हैं। तो इससे आपका स्पीड में आ जाएगा, ये हो गया P one minus P two upon rho G is equal to D square को ये हो जाएगा आपका eight mu V L upon rho G into R square, rho G से रो जी कैंसिल, तो आपका सीधे यहां से वी कितना आ गया, इतना ही आ जाएगा। तो आप इससे भी कर सकते हैं, जो कि लेमिनार फ्लो में डार्सी और हेगन दोनों के जो रिलेशन है वो सेम ही आते हैं। तो हमारे पास सही क्या बनेगा, दोनों सही हैं और आर उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, जो कि उसी कारण हमें वो रिलेशन मिला है।
अगला, the velocity profile in laminar flow is parabolic, then shear stress profile must be. अगर हम लेमिनार फ्लो की बात करें तो चाहे सर्कुलर पाइप की बात हो या पैरेलल प्लेट की बात हो, जो वेलोसिटी वेरिएशन होता है वो आपका पैराबोलिक होता है, ठीक है, और साथ में जो शियर स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम होता है वो आपका लीनियर होता है। मतलब बाउंड्री पे मैक्सिमम वेलोसिटी है और सेंटर पे जो वेलोसिटी है, शियर स्ट्रेस है वो जीरो है, शियर स्ट्रेस, और बाउंड्री पे जो है वो मैक्सिमम है। उसको वॉल शियर स्ट्रेस भी बोलते हैं, टाउ नॉट से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैक्सिमम का है बाउंड्री पे और सेंटर पे कितना है, जीरो। और ये वेलोसिटी है यहां पर आपकी मैक्सिमम है, इसका वेलोसिटी का वेरिएशन कैसा है, पैराबोलिक, और इसका जो हमारे पास वेरिएशन है वो क्या होगा, लीनियर। ठीक है, ऐसे भी इस बात को हम समझ सकते हैं यहां पर कि जो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वो है minus one upon four mu del P by del X और capital R square minus small R square. और शियर स्ट्रेस की जो इक्वेशन होती है वो होती है माइनस का R by two del P by del X. ठीक है, ये किसके लिए है, ये laminar flow through circular pipe के लिए। तो ये हमारे पास वेलोसिटी का रिलेशन है, लोकल वेलोसिटी, जो कि आर की पावर टू पे डिपेंड कर रही है, और ये शियर स्ट्रेस की है जो कि आर की पावर वन पे कर रही है, इसलिए लीनियर होगा। तो सही आंसर क्या होगा यहाँ पे, straight line, hyperbola parabola ellipse नहीं हो सकता। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाटर ऑफ वी सेंटीस्टोक, मतलब ये दे रखी kinematic viscosity, flow through a one centimetre diameter pipe, critical flow will correspond to a discharge of approximately. अब क्रिटिकल फ्लो बोला तो इससे हमें ओपन चैनल फ्लो याद आता है, बट आपको ये समझना है कि पाइप पर क्वेश्चन है तो पाइप के अंदर जो हमारे पास क्रिटिकल रेनॉल्ड नंबर होता है, ये टर्म आपने सुनी होगी, क्रिटिकल रेनॉल्ड नंबर, उसकी वैल्यू हमारे पास होती है 2000। क्रिटिकल रेनॉल्ड नंबर वो होता है जिस पर आपका आ, किसी भी फ्लो में वह रेनॉल्ड नंबर जो हमें बता दे कि कब फ्लो लेमिनार है और कब टर्ब्यूलेंट में शिफ्ट हो रहा है, ट्रांजिशन आ रहा है, तो उसको मैक्सिमम नंबर को हम क्रिटिकल रेनॉल्ड नंबर बोलते हैं। जैसे ओपन चैनल फ्लो में 500, लेमिनार फ्लो थ्रू सॉइल के लिए 1। तो इसमें हमारे पास फॉर्मूला होता है वीडी के अपॉन में न्यू या rho VD upon mu, kinematic दी तो वीए वाला यूज करेंगे। हमें क्या पूछा है इन्होंने क्वेश्चन में, डिस्चार्ज पूछा है, तो पहले वी निकाल लेते हैं और वी यहां पर हम इधर से इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं और 2000, और ये हमें सेंटीस्टोक दिया है, काइनेमेटिक विस्कोसिटी 1 सेंटीस्टोक। अच्छा, सेंटीमीटर कितना होता है, मतलब सेंटीमीटर कितने मीटर होता है, टेन की पावर माइनस टू, तो ऐसे ये भी टेन की पावर माइनस टू स्ट्रोक होगा। और ये सीजीएस यूनिट है और हमें डायमीटर भी सीजीएस में दे रखा है, तो इसको हम ऐसे ही रख देंगे। तो ये टेन की पावर माइनस टू और अपॉन में यहाँ आ जाएगा वन सेंटीमीटर। इससे जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर पर सेकंड। अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे, डिस्चार्ज। तो डिस्चार्ज का फॉर्मूला क्या होगा, pi by four D square into average velocity. तो पाई बाय फोर और डी कितना है, वन का स्क्वायर, सीजीएस में रखते हैं, और इनटू में वेलोसिटी हमारे पास कितनी है, ट्वेंटी। इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं, point seven eight pi by four की वैल्यू डायरेक्ट कितनी होती है, पॉइंट सेवन एट याद रखो। तो पॉइंट सेवन एट में हम बीस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा fifteen point six cubic metre per second. और क्यूबिक मीटर जो हमारे पास होता है वो होता है टेन की पावर माइनस थ्री, क्योंकि एक क्यूबिक मीटर बराबर होता है थाउजेंड लीटर, ठीक, और ये होता है टेन की पावर सिक्स क्यूबिक सेंटीमीटर। तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि एक क्यूबिक सेंटीमीटर बराबर टेन की पावर माइनस थ्री, तो यहां पर आ जाएगा fifteen point six ten to the power minus three litre per second, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर कितना होगा, zero point zero one five six litre per second. तो ये यहां पर ऑप्शन में कौन सा है हमारे पास, C will be the nearest option. क्योंकि हमने पाई बाय फोर को पॉइंट सेवन एट लिया, एग्जैक्ट पाई बाय फोर रखते तो हमारे पास पॉइंट जीरो वन सिक्स आंसर आ जाता। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Next, an oil of viscosity nine poise is flowing through a horizontal pipe of sixty mm diameter. If the flow is laminar, the pressure drop in hundred meter length of the pipe is eighteen hundred kilonewton per meter square. The average velocity of the flow is, average flow velocity पूछा है, हॉरिजॉन्टल पाइप है, लेमिनार फ्लो बोल रहा है, तो हम यहाँ पे हेगन पॉइजले फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, उससे जल्दी आंसर आ जाएगा। डार्सी भी यूज कर सकते हैं बट हेगन से जल्दी आएगा। तो हेगन में फॉर्मूला क्या होता है, बत्तीस mu V L upon rho G D square, ये पाइप के लिए, और twelve mu U V L upon rho G H square वो पैरेलल प्लेट के लिए। अब एच एफ का फॉर्मूला क्या होता है, प्रेशर हेड का डिफरेंस ऑफ प्रेशर हेड, तो P one minus P two upon rho G, thirty two mu V L upon rho G D square. Rho G से rho G cancel. Pressure drop कितना है, प्रेशर ड्रॉप बोल रखा है eighteen hundred kilo newton per metre square, तो ये प्रेशर की यूनिट है, तो यानी डिफरेंस है एटीन हंड्रेड अपॉन में लेंथ कितनी है मीटर में अगर देखें तो लेंथ है पाइप की यहां पर हंड्रेड मीटर, तो उसको हम नीचे ले लेंगे, एल नीचे आ गया। क्वेश्चन में क्या पूछा है, एवरेज वेलोसिटी, और थर्टी टू भी नीचे आ जाएगा।
into mu भी हमें रखना पड़ेगा। तो म्यू हमारे पास कितना है, 9 पॉइंट, इसको हम एसआई में कन्वर्ट कर देते हैं। एसआई में कन्वर्ट करने के लिए 10 का डिवाइड करना पड़ता है, तो ये 0.9 पास्कल सेकंड आ जाएगा एसआई यूनिट में। तो यहां पर म्यू आ जाएगा हमारे पास 0.9। साथ में डी स्क्वायर रखेंगे तो डायामीटर कितना है, 60 एम एम, तो ये 60 का स्क्वायर हो जाएगा और एम एम से मीटर में जाने में 10 की पावर माइनस सिक्स, क्योंकि एक मीटर बराबर एक एम एम बराबर 10 की पावर माइनस थ्री, दो है इसलिए 10 की पावर माइनस सिक्स, और ये हमारे पास आ गई एवरेज वेलोसिटी। इसको बस हमें सॉल्व करना है। यहां पे सॉल्व करेंगे तो ये तो कैंसिल हो गया, ठीक है, इससे ये हम हटा देंगे यहां पर और 10 ऊपर जाएगा तो वो 10 की पावर यहां पर कितना बचेगा, माइनस का 5, ठीक, और 9 टू सा ये हो जाएगा 18। तो अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो रहा है, टू इंटू सिक्सटी का square into ten to the power minus five divided by ये हमारे पास आ रहा है 32, तो this is 2.25 ten to the power minus three, two point two five ten to the power minus three, ठीक है। अब इसमें एक चीज और यहां पे ध्यान रखनी है आपको, आपने सब कुछ तो न्यूटन में रखा बट ये प्रेशर हमने किलो में रख दिया था, तो यहां पर इसका टेन टू the power three भी आएगा। अभी जब हमने सॉल्व करा तो ये आ रहा है 2.25 ten to the power minus three और ten to the power three kilo का भी करेंगे तो वो आ गया two point two five metre per second. So A will be the correct answer. Next is the momentum correction factor for flow through open channel flow is given by. देखो मोमेंटम करेक्शन फैक्टर का सिंबल है बीटा और काइनेटिक एनर्जी करेक्शन फैक्टर का सिंबल है अल्फा। ये मोमेंटम करेक्शन फैक्टर है और मोमेंटम करेक्शन फैक्टर में आपको ध्यान रखना है कि यहां पर लोकल वेलोसिटी होती है इनटू डीए होता है अपॉन एवरेज वेलोसिटी का स्क्वायर इनटू ए और यहां इंटीग्रेशन होता है एरियल इंटीग्रेशन। ये हमारे पास टर्म बनती है इसमें। वहीं पर काइनेटिक एनर्जी करेक्शन फैक्टर की बात करें तो उसमें वी क्यूब बनता है और एरियल इंटीग्रेशन अपॉन एवरेज का स्क्वायर इनटू ए, एवरेज का क्यूब इनटू ए, तो ये इसका है। अब यहां पर कौन सा वाला हमसे मैच हो रहा है, इसमें मोमेंटम पूछा है तो वी स्क्वायर डी ए होगा, V square D A upon A V, ठीक है, V square D A upon A V, V square D A upon A V square.
तो ये हमारे पास जो यहाँ टर्म बनेगी वो बनेगी ए वाली टर्म, है ना, V square D upon A V square, this will be the correct answer. तो ये V square D upon A V square और यहाँ पे V cube D upon A V cube, ये मोमेंटम, ये काइनेटिक। ये भी ध्यान रखना है, अल्फा की वैल्यू और बीटा की value laminar flow turbulent flow में ये पूछते हैं, ठीक है। पाइप के लिए यहां पर ही होता है टू और ये होता है हमारे पास 1.33 और ये होता है 1.33 और ये होता है 1.2, ठीक। तो ये पाइप के लिए आप इसमें ध्यान रखना। आगे बढ़ेंगे, वहीं पर अगर आपसे पैरेलल प्लेट के अंदर पूछें तो पैरेलल प्लेट में अल्फा की जो वैल्यू होती है वो 1.5 होती है और बीटा की वैल्यू जो होती है वो 1.2 होती है। नेक्स्ट इज ऑयल, जिसका डायनामिक विस्कोसिटी 0.44 है, डेंसिटी इतना है, is filled in space between two parallel plates which are 18 mm apart. The upper plate is moving at a velocity of 4 meter per second. What is the shear stress on the plate? अब इससे हम इस क्वेश्चन को flow through parallel plate laminar flow से सॉल्व करेंगे, बट इसमें उतना जाने की जरूरत नहीं, सिंपल सा हम टाउ बराबर mu d u by d y वाला रिलेशन लगाते हैं, ठीक है। हमें यहाँ पे दे रखा है म्यू कितना है, 0.44 एसआई यूनिट में है। डी यू का मतलब क्या है, चेंज इन वेलोसिटी, ऊपर वाली चल रही है 4 मीटर पर सेकंड से और नीचे वाली जो प्लेट है वो स्टेशनरी है, उसकी वेलोसिटी जीरो है और यहाँ पे ये लिक्विड फिल है। तो जो डी यू होगा वो होगा 4 माइनस जीरो और dy होगा उनके बीच की डिस्टेंस, और उनके बीच की डिस्टेंस कितनी, 18 mm। तो ये हो गया हमारे पास 18 into ten to the power minus three. इसको हमें सॉल्व करना है, कितना आ रहा है ये, तो this will be point four four into four divided by 18 into ten to the power minus three, ये आ गया 97.77, 97.77 और यूनिट क्या बनेगी इसकी, newton per metre square pascal में, क्योंकि हमने सब कुछ ऐसा यूनिट में रखा है। तो 97.77 मतलब ए आंसर 97.8। नेक्स्ट क्वेश्चन है, A circular pipe of radius R carries a laminar flow of fluid. The average velocity is indicated as local velocity at what radial distance measured from the center. ठीक है, मतलब क्वेश्चन में क्या पूछा है कि हमारे पास एक सर्कुलर पाइप है और उसमें जो वेलोसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन है आप जानते हैं वो पैराबोलिक होता है, और सेंटर में वेलोसिटी कितनी होती है, यहां पर मैक्सिमम होती है you max, ठीक है। और इसकी जो डिस्टेंस है यहां से बाउंड्री से ये कैपिटल आर है। अब आप जानते हैं इसमें लोकल वेलोसिटी जो इक्वेशन होती है वो होती है minus one upon four mu del P by del x into capital R square minus small r square.
और किसी भी लेयर की जो वेलोसिटी होती है सेंटर से वो होती है स्मॉल are, उसकी जो वेलोसिटी वो यू लोकल वेलोसिटी, वो हमारे पास इक्वेशन है। एवरेज वेलोसिटी की जो होती है वो होती है minus one upon eight mu del P by del x into capital R square. अब वो ये बोल रहा है कि ऐसी कौन सी डिस्टेंस होगी सेंटर से लेयर की जिस पर आपकी जो लोकल वेलोसिटी है वो एवरेज के बराबर आ जाए, ऐसी कौन सी लोकेशन है। तो हम इन दोनों को इक्वेट कर देते। जब इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो minus one upon four mu del P by del x और यहां पे हो जाएगा R square minus R square और यहां आ जाएगा minus one upon eight mu del P by del x into R square. अब इसमें से अगर हम देखें तो ये कैंसल, ये भी कैंसल, फोर से गया टू टाइम्स, तो ये हो जाएगा R square minus R square बराबर आर स्क्वायर बाई टू। इसको सॉल्व करेंगे, इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर बाई टू बराबर आर स्क्वायर. इससे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी आर बाय आर बराबर वन बाय रूट टू और वन बाय रूट टू होता है जीरो पॉइंट सेवन जीरो सेवन। मतलब हम बोल सकते हैं जो सेंटर लाइन से ही नापते हैं स्मॉल आर रेडियल डिस्टेंस, तो जीरो पॉइंट सेवन, सेवेंटी परसेंट पर आपका जो रेडियस का सेवेंटी परसेंट पर आपकी जो लोकल वेलोसिटी होगी वो एवरेज के बराबर होगी। ठीक है, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि सेंटर से कितनी दूर पर, सेंटर से सेवेंटी परसेंट पॉइंट सेवन पर आर के आपकी जो लोकल होगी वो एवरेज के बराबर हो जाएगी। अब इसी क्वेश्चन को कभी-कभी उल्टा भी पूछ सकते हैं, लास्ट में बोल देंगे मेजर्ड फ्रॉम बाउंड्री। तो अगर बाउंड्री से पूछें तो फिर बाउंड्री से आपका आंसर होगा zero point three R from boundary. तो ये ध्यान रखना कहां से पूछ रहा है, क्वेश्चन तो सिंपल है आप कर लेंगे, बट बाउंड्री से पूछा तो पॉइंट थ्री, क्योंकि टोटल आर है तो यहां से पॉइंट सेवन तो यहां से पॉइंट थ्री। ठीक है, तो सही आंसर होगा हमारे पास B answer point seven one. Next is a 4 centimeter dia pipeline carrying a laminar flow of liquid with mu बराबर 1.6 centipoise and velocity at the axis is 2 meter per second. What is the shear stress midway between the wall and the plate? Pipeline की बात है, पाइप है, तो आप ध्यान रखें shear stress की जो इक्वेशन होती है वो होती है minus R by two del P upon del X. ये इक्वेशन होती है, किसी भी जगह पे आपको निकालनी है। अब उसने क्या बोला है, एक्सिस पर वेलोसिटी, सेंटर पे वेलोसिटी कितनी है 2 मीटर पर सेकंड, और लिक्विड की विस्कोसिटी है 1.6 सेंटीपॉइज, मतलब 1.6 10 की पावर माइनस टू पॉइज में, और फिर उसको एसआई में करेंगे तो 10 की पावर माइनस वन पास्कल सेकंड।
ठीक, डायामीटर है हमारे पास 4 सेंटीमीटर, तो डायामीटर को हम यहां पर बोल देते हैं 4 into ten to the power minus two metre. Clear है? अब इसमें रखते हैं, सबसे पहले हमें यहाँ पे वेलोसिटी दी है एक्सिस पर, एक्सिस पे वेलोसिटी मतलब सेंटर वेलोसिटी जो कि मैक्सिमम होती है, तो हमें del P by del x निकालना पड़ेगा। तो पहले हम मैक्सिमम निकाल लेते हैं। मैक्सिमम का कितना होता है, minus one upon four mu del P by del x, और इनटू में होता है यहाँ पे आर स्क्वायर। इसमें रखते हैं, मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी है, 2, ठीक है, इनटू में हम यहाँ पे कर देते हैं ये माइनस फोर इंटू म्यू है आपका one point six into ten to the power minus three, और अपॉन में रेडियस कितना होगा, डायामीटर है 4 तो रेडियस कितना होगा 2 सेंटीमीटर, तो 2 सेंटीमीटर, तो 2 into ten to the power minus two का होल स्क्वायर बराबर ये आ जाएगा हमारे पास del P by del x. इसको सॉल्व करते हैं कितना आ रहा है, so this will be 2 into 4 into 1.6 into ten to the power minus three divided by 2 into ten to the power minus two का होल स्क्वायर, ये आया 32, माइनस का 32 will be the del P by del x. ठीक, यूनिट क्या बनेगी यहां पर, हमारा यूनिट बनेगी पास्कल पर मीटर। अब इसमें रखते हैं, हमें शियर स्ट्रेस कहां पूछा है, midway between the wall and the axis, ये भी समझना, ये हमारे पास पाइप है, ठीक है, तो ये इसकी सेंटर लाइन है, तो ये डिस्टेंस हमारे पास कितनी है, 2 सेंटीमीटर, तो वो इसके बीच में बोल रहा है, मतलब वो हमसे यहां से 1 सेंटीमीटर या बाउंड्री से बोले तो 1 सेंटीमीटर, और हम पाइप में डिस्टेंस सेंटर से नापते हैं, मतलब स्मॉल are कितना बोल रखा है, 1 सेंटीमीटर पे पूछ रहा है। तो अगर शियर स्ट्रेस हमें 1 सेंटीमीटर पे निकालना है, आर बराबर 1, तो यहां पे ये रख देंगे minus del P by del x कितना है, माइनस थर्टी टू, तो माइनस माइनस प्लस तो वो बन जाएगा 32। आर कितना है, 1 सेंटीमीटर, तो उसको हम कर देंगे 10 की पावर माइनस टू मीटर में और अपॉन में 2, तो जो शियर स्ट्रेस है आर बराबर 1 पर वो आ जाएगा, ये 16 गया और 0.16 पास्कल, ये हमारे पास शियर स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी 0.16, ठीक, 16, 0.01, ये 1 सेंटीमीटर आ गया, 2 सेंटीमीटर ये है, ठीक है। एक बार इसमें देख लेते हैं हम कितना आ रहा है, है ना, शियर स्ट्रेस आ रहा है 0.16, पॉइंट वन सिक्स, एक सेकंड इसको, तो इसमें पॉइंट वन सिक्स एक भी ऑप्शन नहीं है, तो इसलिए इसमें से एक भी सही नहीं है। तो क्वेश्चन में ही मिस्टेक है, सही आंसर क्या होगा, point one six newton per metre square. तो इस क्वेश्चन को करने के सारी अप्रोच हैं। सबसे पहले तो एक अप्रोच तो यहां पर क्या है कि आप पहले वॉल शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला अगर आपको पता हो, वॉल शियर स्ट्रेस कैसे निकालते हैं, सिंपल यहां पे आर के जगह कैपिटल आर रख दो तो वो वॉल शियर स्ट्रेस आ गया। वॉल शियर स्ट्रेस और एवरेज का फॉर्मूला होता है, या तो आपको डायरेक्ट ये फॉर्मूला याद हो एवरेज वाला, एवरेज होता है हमारा मैक्सिमम का हाफ, तो उससे एवरेज वेलोसिटी आ गई। एवरेज और वॉल शियर स्ट्रेस, बाउंड्री के स्ट्रेस में रिलेशन होता है, उससे आपने वॉल शियर निकाल लिया। और फिर आपको पता है कि यहाँ पे लीनियर रिलेशन है, तो टाउ अपॉन आर बराबर टाउ नॉट अपॉन आर, तो टाउ आप टाउ नॉट से निकाल लोगे तो वो पॉइंट वन सिक्स आ गया। एक अप्रोच ये है। दूसरा एक और अप्रोच आपके पास ये कि टाउ बराबर mu D U by D Y होता है, और वाई हो गया यहाँ पर बाउंड्री से डिस्टेंस, ठीक है, यहाँ पे हम इससे नाप रहे हैं ये डिस्टेंस कितनी आर, पूरा कितना है कैपिटल आर, तो जो लेयर की वेलोसिटी है यहां से वो हो जाएगी y बराबर capital R minus small R, तो dy हमारे पास हो जाएगा माइनस का dr, r तो कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो, तो dy बराबर माइनस dr। और ऐसे ही u बराबर u मैक्स होता है one minus R square upon capital R square, तो du अपॉन dy आप कर दो, dy की जगह रख दो माइनस dr और उसको डिफरेंशिएट कर दो r के फॉर्म में, उससे करेंगे तो आपके पास जो टर्म है टाउ बराबर म्यू, तो ये आ जाएगा mu U max two R upon capital R square. Mu आपको दे रखा है, ठीक है, you max आपको दे रखा है, आर भी पता है, कैपिटल आर भी पता है, उसको रख देंगे तो आपके पास अगेन आंसर आ जाएगा पॉइंट वन सिक्स। पर इन दोनों अप्रोच से सबसे सिंपलेस्ट अप्रोच मैंने आपको बताया, आप सीधे ये इक्वेशन याद रखो पाइप की, minus R by two del P by del X, और उससे ये। और वहीं पैरेलल प्लेट में क्वेश्चन है तो पैरेलल प्लेट में भी आप याद रख सकते हैं। कैसे, पैरेलल प्लेट की बात है तो पैरेलल प्लेट में आप क्या करें, आपके पास जो लोकल वेलोसिटी उसका होता है minus one upon two mu del P by del X into H Y minus Y square. तो आपको उसका शियर स्ट्रेस बनाना है तो वो तो mu D U upon D Y होगा, ठीक है, तो म्यू से म्यू तो कट जाएगा यहां से, तो वो हो जाएगा minus one by two del P by del X, और इसका डिफरेंशिएशन कर दो वाई के रिस्पेक्ट में तो ये हो जाएगा एच माइनस टू वाई। तो मतलब मैं ये बोल रहा हूं पैरेलल प्लेट में शियर स्ट्रेस की इक्वेशन ये, इसको याद नहीं रखना पड़ेगा, ये अपने आप बन जाएगी। इस वाला याद है, इसको डिफरेंशिएट कर दो और पाइप की याद रख लो, तो दोनों के क्वेश्चन इजीली बन जाएंगे। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। अगला है match list with list two. यहां पर हमें दिया है प्रिंसिपल, किन सिद्धांतों पे चीजें काम करती हैं, और यहां पर है इफेक्ट।
सबसे पहला है हेले शॉ फ्लो। अब ये एक नई टर्म है, शायद आप लोगों ने नहीं सुना होगा। स्टोक्स लॉ सुना है हमने, Hagen Poiseuille flow and Pascal's law. अब हेगन पॉइजले फ्लो संबंधित किससे? लेमिनार फ्लो थ्रू पाइप। तो यहां पर कहां दिख रहा है? लेमिनार फ्लो पाइप ऑप्शन में तो है नहीं, प्लेट दे रखा है, प्लेट से संबंधित यहां पर हमें कुछ नहीं दिख रहा, तो ट्यूब मतलब पाइप बोल सकते हैं हम। तो सी जो है वो फोर से एग्जैक्टली मैच हो रहा है। Stokes law settling terminal velocity का फॉर्मूला बताता है, Pascal's law surface of equal pressure के बारे में बताता है, मतलब डी मैच होगा वन से, तो ये ऑप्शन खत्म हो गए। फिर सी मैच होगा फोर से, फिर बी मैच होगा टू से, मतलब ये सही आंसर है। तो फिर ऑब्वियसली बात है हेले शॉ फ्लो किससे संबंधित है? Laminar flow through parallel plate. और इसी से आपका जो क्वाइटे फ्लो होता है वो भी इसी से संबंधित है। जब पैरेलल प्लेट में से दोनों प्लेट स्टेशनरी हैं तो वो तो हमारा नॉर्मल फ्लो होता है जिसकी हम स्टडी करते हैं, जिसके फॉर्मूलेज हमें पता है। बट अगर दोनों प्लेट में से कोई भी एक प्लेट या दोनों प्लेट मूव करना स्टार्ट कर देती हैं रिलेटिव टू द फ्लूइड, तो ऐसे केस में क्वाइटे जो फ्लो पैटर्न बनता है उसे हम क्वाइजेट फ्लो बोलते हैं। Next is the pressure drop in a 30 centimeter dia horizontal pipe is 60 kilopascal in a distance of 15 meter. Wall shear stress in kilopascal. Wall shear stress कितना होगा? पाइप पर क्वेश्चन है, तो अगेन हम यहां पर आपको shear stress की इक्वेशन बताई, क्या थी? Minus R by two del P के अपॉन में डेल एक्स। अब इसने बोला है वॉल शियर स्ट्रेस मतलब बाउंड्री वाला, ठीक है। और पाइप के अंदर आपको मैंने अभी बताया था कि जो ये स्मॉल are है ये हम सेंटर से नापते हैं, ठीक है। तो अब अगर हमें बाउंड्री वाला चाहिए, मतलब शियर स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम आपको पता है, यहां पर मैक्सिमम होता है, सेंटर पे जीरो होता है। तो जो बाउंड्री पर मैक्सिमम आ रहा है उसे हम वॉल शियर स्ट्रेस बोलते हैं, उसकी वैल्यू हमें चाहिए टाउ not की। तो वो हम कैसे निकालेंगे? तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी हो रही है? आर बराबर कैपिटल आर। तो जो टाउ नॉट होगा, जो टाउ मैक्स होगा, जो वॉल शियर स्ट्रेस होगा, वो होगा माइनस का R by two del P upon del X. अब रेडियस हमारे पास कितनी, डायमीटर तीस सेंटीमीटर, तो रेडियस होगी पंद्रह, तो minus fifteen by two ten to the power minus three minus two, क्योंकि सेंटीमीटर को मीटर में करेंगे। प्रेशर ड्रॉप कितना हो रहा है? सिक्सटी किलो पास्कल, और हमसे किलो पास्कल में ही पूछा है तो उसको हम किलो पास्कल में ही रखते हैं। तो वो हमारे पास हो रहा है सिक्सटी किलो पास्कल, और अपॉन में जो डिस्टेंस है वो है पंद्रह मीटर, पंद्रह मीटर में चेंज आ रहा है। तो ये होता है हमारे पास फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, टू टू जा फोर, तो यहां पर ये आ गया माइनस और 15 टू जा 30 into ten to the power minus two, मतलब ये आ गया 0.3 kilo pascal, 0.3 kilo pascal. So C will be the correct answer. Minus में क्योंकि आपके फ्लो के अपोजिट शियर स्ट्रेस लगता है इसलिए माइनस साइन आ गया। आगे बढ़ेंगे, चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Consider the following statement in respect of steady laminar flow through a circular. पहला है शियर स्ट्रेस जीरो होता है सेंट्रल एक्सिस पर, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है क्योंकि जो हमारा शियर स्ट्रेस है वो उसका वेरिएशन ऐसा होता है, बाउंड्री पर मैक्सिमम होता है, सेंटर पे जीरो होता है, ये हम देख चुके हैं। तो पहला वाला बोल रहा है कि सेंटर पे जीरो है, सही है। Discharge varies directly with the viscosity, ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों है? एचएफ का फॉर्मूला कितना होता है? 32 mu V L upon rho G D square, right. तो अब अगर हम यहां पे देखें तो जो हमें दिख रहा है वेलोसिटी म्यू के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, नीचे आएगी, और ये होता है डिस्चार्ज के अपॉन में एरिया। तो हम यहां से बोल सकते हैं कि डिस्चार्ज और velocity viscosity inversely related, not directly. तो ये स्टेटमेंट हो गया फॉल्स, मतलब टू वाला तो सही नहीं है। तो टू कहां कहां है? यहां है और यहां है, तो ये दो ऑप्शन हट जाते हैं। अब वन तो करेक्ट है, इसका मतलब फिर एक ही ऑप्शन बचता है बी, क्योंकि इसमें वन नहीं है। अगला है velocity is maximum at the centre, ये स्टेटमेंट तो ट्रू है क्योंकि वेलोसिटी मैक्सिमम सेंटर पे होती है। <coughs> अगला बोल रहा है hydraulic gradient varies as square of the mean velocity, ये गलत है क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे एच एफ मीन वेलोसिटी के पावर वन के प्रोपोर्शनल है, इसलिए आपको ये भी पता होगा एच एफ जो होता है वो क्यू की पावर वन के होता है, और एच एफ जो होता है वो डायामीटर की पावर फोर के होता है, और साथ में जो पावर कंज्यूम होता है, जो पावर लॉस होता है, वो डिस्चार्ज की पावर टू पे होता है। ये तीन रिलेशन आपको ध्यान रखने हैं। चूंकि एच एफ क्यू की पावर वन के है इसलिए वेलोसिटी के भी पावर वन के होगा, नॉट पावर टू। तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स हो जाता है, इसलिए करेक्ट कौन सा है? सिर्फ वन एंड थ्री। आगे बढ़ेंगे, next is in laminar flow between two fixed plate parallel to each other at a distance d, the shear stress is. Shear stress क्या होगा? टू फिक्स्ड प्लेट है तो इसमें जो लोकल वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वो होता है minus one upon two mu del P by del x into H Y minus Y square. तो इसमें शियर स्ट्रेस का क्या बनेगा? माइनस वन अपॉन टू और del P by del x और इनटू में एच माइनस टू वाई, क्योंकि टाउ होता है mu D U by D Y, तो म्यू से म्यू कट गया तो खाली वन बाई टू बचा del P by del x, और इसका डिफरेंशिएशन डी वाई के रिस्पेक्ट में तो एच माइनस टू वाई। अब क्या बोल रहा है? Maximum at the plane D by two from each plate and zero at the plate boundary. तो जो हमारे पास यहां पर फिक्स्ड प्लेट है जिनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, डी। तो इसमें जो शियर स्ट्रेस का डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम होता है वो ऐसा बनता है, सेंटर पे जीरो है और पाइप बाउंड्री पर मैक्सिमम है। मतलब यहां से कितनी दूरी पे जीरो है, डी बाई टू पे। अब पढ़ो क्या बोला है, maximum at the plane D by two from each plate, D by two पे मैक्सिमम है और प्लेट बाउंड्री पे जीरो है। कौन शियर स्ट्रेस? ये तो गलत ही स्टेटमेंट है, मतलब वन तो कहीं से उल्टा हो गया, ये तो, तो वन तो होगा ही नहीं ना, ये होगा। अगला बोल रहा है zero throughout the passage, पूरे में जीरो होगा, ये भी गलत है। Maximum at the plate boundary and zero at the plane D by two from each plate, ये स्टेटमेंट करेक्ट है, मतलब B will be the correct answer. Maximum boundary पे है और यहां पे जीरो है। अगले इस पर आते हैं। नेक्स्ट है Reynold number of fluid flow is indicative of relative dominance of the effect of momentum transfer between adjacent layer of the flow over the viscous stress. मतलब जब विस्कस स्ट्रेस लगते हैं, मतलब जब विस्कस फ्लो हो रहा है, तो Reynold number molecular momentum transfer को बताता है। मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर का मतलब है कोलिजन्स ऑफ पार्टिकल। तो ये बात एकदम सही है, क्योंकि देखो रेनॉल्ड नंबर जब 2000 से कम है तो कम है मतलब लेमिनार फ्लो है, तो इसमें आपको पता है एडीज लॉस नहीं होते, एडी फ्लो नहीं होता, एडी फॉर्मेशन नहीं होता है। तो एडी फॉर्मेशन नहीं होता है तो मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर भी नहीं होगा, कोलिजन नहीं होगा। वहीं पे जैसे जैसे रेनॉल्ड नंबर जितना ज्यादा होगा उतना फ्लो टर्ब्यूलेंट, जिगजैग, रैंडम होगा और वहां पर एडीज फॉर्मेशन चालू होता है और वहीं पर कोलिजन होंगे पार्टिकल्स में और वहां मॉलिक्यूलर मोमेंटम चालू होगा। मतलब कहीं ना कहीं रेनॉल्ड नंबर क्या बता रहा है, रिलेटिव डोमिनेंस बता रहा है of the effect of momentum transfer adjacent layers के बीच में। जितना ज्यादा उतना ज्यादा मोमेंटम ट्रांसफर लेयर्स के बीच में, जितना कम उतना कम। तो कहीं ना कहीं उसके डोमिनेंस को बता रहा है, सही है। For flow at high Reynold number the velocity profile is logarithmic, ये भी बात सही है। जब आपका फ्लो लेमिनार हो तो वेलोसिटी प्रोफाइल जो होती है वो पैराबोलिक होती है। कब? लेमिनार फ्लो के अंदर कैसी होती है? पैराबोलिक। वहीं पे जब टर्ब्यूलेंट फ्लो होता है तो जो वेलोसिटी प्रोफाइल होती है वो लगभग इस प्रकार से होती है, बीच में लगभग सेम होता है और थोड़ा सा कोने पर आपका वेलोसिटी वेरिएशन आता है टर्ब्यूलेंट फ्लो में। मतलब टर्ब्यूलेंट फ्लो में जो ये ग्राफ होता है वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ये लॉगरिथमिक कहलाता है। इसमें अगर आपने टर्ब्यूलेंट फ्लो पढ़ा हो तो लॉग वेलोसिटी लॉग के फॉर्म में वेरी करती है और यहीं पर जो होता है वो पैराबोलिक होता है, ठीक है। तो रेनॉल्ड नंबर पे वेलोसिटी प्रोफाइल जब टर्ब्यूलेंट है तो लॉगरिथमिक होगा, ये बात सही है, बट इसका इससे कोई संबंध नहीं है। वेलोसिटी लॉगरिथमिक वेरी करे उससे मोमेंटम ट्रांसफर होगा ज्यादा रेनॉल्ड पे, ऐसा कोई रिलेशन नहीं निकल के आता है। मतलब इसका सही आंसर होगा बी। दोनों सही हैं बट करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है इसका।
ठीक, आगे बढ़ेंगे। The maximum velocity um, the mean velocity u and the shear velocity u in case of turbulent flow through a circular pipe are related as um minus u upon u is equal to 2.5 for rough boundary, 5.75 for smooth boundary, 3.75 for both smooth and rough boundary and 5.75 for both smooth and rough boundary. तो स्मूथ एंड रफ बाउंड्री क्या होता है टर्बुलेंट फ्लो में, मैं आपको बताऊंगा। स्मूथ एंड रफ दोनों के लिए हमारे पास जो मैक्सिमम वेलोसिटी है यूएम माइनस यू जो एवरेज वेलोसिटी है अपॉन यू जो लोकल वेलोसिटी है, उसका जो रेशियो होता है वो 3.75 होता है, ठीक है। और प्लस यहां पर ये अगर हम जब आ, निकालते हैं किसके लिए, मैक्सिमम के लिए पता करें बाउंड्री पे, तो इसकी वैल्यू 3.75 आती है, ठीक है। इसको डायरेक्टली आप याद रख सकते हैं, क्या फॉर्मूला है वो भी आपको बता देता हूं। हमारे पास जो फॉर्मूला बनता है U max minus U upon U star, ये you star जो होता है ये होती है वॉल शियर वेलोसिटी, तो ये होता है 5.75 log 10 y by r plus 3.75, ठीक है। अब अगर हम ये इक्वेशन स्मूथ और रफ दोनों के लिए, तो अगर y की वैल्यू को मैं r रख दूं, यहां पर एक्चुअल में क्या आता है u माइनस यू बार आता है, ये होता है local minus average upon wall shear velocity. तो अब जब अगर मैं y को r रख दूंगा तो u भी मेरा u max बन जाएगा, ठीक। तो यहां पर क्या बन गया मेरे पास u max minus u upon wall asterisk, y बन गया r, तो r अपॉन r होता है 1 और log 1 बेस में 10 0 होता है, तो ये टर्म हो गई 0। मतलब maximum minus average upon wall shear velocity is equal to 3.75। तो ये दोनों के लिए वैल्यू होगी, ये formula smooth and rough boundary, ये टर्बुलेंट फ्लो की इक्वेशन है main, not only for smooth and rough boundary, mainly valid for turbulent flow, तो दोनों बाउंड्री के लिए वैलिड है। अगला, तो ये डायरेक्ट आप फॉर्मूला ध्यान रखें, है ना। फॉर्मूला क्या बनेगा, u local velocity minus average upon wall asterisk velocity is equal to 5.75 log 10 y upon r और प्लस 3.75। इसलिए जो वेलोसिटी होती है वो लॉगरिथमिक वेरिएशन है, ये हमने वहां पढ़ा था उधर। अगला है the loss of head in a pipe carrying turbulent flow varies inversely as the square of velocity, inversely as the square of diameter of pipe, directly as the square of velocity of flow and directly as the velocity of flow. तो जब हम डार्सी लॉ पढ़ा था तो डार्सीज लॉ के अकॉर्डिंग जो एच एफ है वो कितना था, F L V square upon two G D. तो यहां से क्या समझ में आ रहा है, एच एफ किसका फंक्शन है, वी की पावर टू का। ये टर्बुलेंट फ्लो के लिए भी वैलिड इक्वेशन है। तो यहां पर हमारे पास क्या समझ में आ रहा है, directly as the square of velocity of flow. ठीक है, जो हमारे पास डार्सी लॉ है एच एफ वी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो सी जो है हमारे पास क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement in flow through hydrodynamically smooth pipe, the friction factor is constant. Hydrodynamically smooth pipe, friction factor is function of Reynolds number. Fully developed rough turbulent pipe flow, friction factor is function of relative roughness only, and fully developed rough turbulent pipe, friction factor is function of Reynolds number and pipe roughness. तो इसका बच्चों ये दो स्टेटमेंट करेक्ट है। जब भी ध्यान रखना है स्मूथ पाइप के अंदर सिर्फ रेनॉल्ड नंबर का फंक्शन होगा, फ्रिक्शन फैक्टर सिर्फ किसका फंक्शन होगा, रेनॉल्ड नंबर, और यहां पर वो फंक्शन होगा सिर्फ सरफेस रफनेस पर डिपेंड करेगा। तो इसका two and three will be the correct है। इसमें आप ये भी ध्यान रखें, अगर के बाय डेल्टा, डेल्टा यहां पर क्या है आपका boundary layer thickness, boundary layer thickness, और साथ में के जो है वो एवरेज सरफेस रफनेस हाइट है। जो सरफेस रफनेस होती है उसकी जो एवरेज हाइट है वो है के। तो अगर आपका के बाय डेल्टा 0.25 से कम है तो उसको हाइड्रोडायनामिकली स्मूथ पाइप बोलते हैं, ये भी पूछ सकते हैं। अगर के बाय डेल्टा 6 से ज्यादा है तो उसको हाइड्रोडायनामिकली रफ बोलेंगे। के बाय डेल्टा 6 से बड़ा है मतलब के बहुत ज्यादा है तो रफनेस ज्यादा है तो वो रफ कहलाएगा, और के बाय डेल्टा 0.25 से कम है मतलब के बहुत कम है तो वो स्मूथ कहलाएगा, ऐसे याद रखना। और 0.25 से 6 के बीच में तो वो ट्रांजिशन कंडीशन में आ जाएगा। ठीक, अब आगे मतलब डेल यहां पर लेमिनार सब लेयर थिकनेस है, बाउंड्री लेयर नहीं, ये है laminar sub layer thickness, laminar sub layer thickness. क्योंकि जब आपका बाउंड्री लेयर फ्लो होता है और उसमें जब टर्ब्यूलेंट फ्लो कंडीशन बनती है तो वहां पे अलग अलग सब लेयर आती है, बफर, ओवरलैप और लेमिनार सब लेयर। तो ये लेमिनार सब लेयर की डिस्टेंस है। तो रफ पाइप में जो निकुराटसे के रिजल्ट थे वो ये बोलते हैं कि one upon root F two log ten D upon two K plus one point seven four. तो यहाँ साफ साफ दिख रहा है फ्रिक्शन फैक्टर की के पे डिपेंड कर रहा है, के मतलब रफनेस, और के बाई डी को रिलेटिव रफनेस बोलते हैं, मतलब कि फ्रिक्शन फैक्टर सिर्फ सरफेस रफनेस का फंक्शन है। स्मूथ पाइप में जो रिलेशन होता है वो होता है one upon root F two log ten R E under root F minus point eight. मतलब इसे सब सब समझ में आ रहा है जो फ्रिक्शन फैक्टर है वो सिर्फ हमारे पास रेनॉल्ड, रेनॉल्ड नंबर का फंक्शन है। ठीक है, तो ये इसमें ध्यान रखना। अगला है flow in the boundary layer is laminar.
In turbulent flow on a smooth boundary, a laminar sublayer still exists within the boundary layer. Flow in the boundary layer is always laminar. ये स्टेटमेंट फॉल्स है, क्योंकि बाउंड्री लेयर में आप ध्यान रखना, जब बाउंड्री लेयर में रेनॉल्ड नंबर 5 लाख से कम होगा तब फ्लो लेमिनार होगा, और जब बाउंड्री लेयर में रेनॉल्ड नंबर 5 इंटू टेन की पावर फाइव ज्यादा होगा तब फ्लो टर्ब्यूलेंट होगा, और जब टर्ब्यूलेंट होगा तो वहाँ अलग-अलग लेयर्स बनती हैं। जैसे ये आपका बाउंड्री लेयर है, ये आपकी फ्लो की यहाँ पर, तो इसमें ऐसे अलग-अलग लेयर्स बनती हैं। एक को हम बोलते हैं लेमिनार सब लेयर, फिर एक आती है यहाँ पे ओवरलैप लेयर, फिर एक यहाँ पे आती है बफर लेयर, और फिर यहाँ पे आती है टर्ब्यूलेंट लेयर। ये टर्ब्यूलेंट फ्लो में अलग-अलग लेयर बनती है। लेमिनार फ्लो जब होता है तो उसमें अलग-अलग लेयर नहीं बनती है, वहाँ पे हाई, वहाँ पे D U by D Y जो होता है वो बहुत हाई होता है, वेरी हाई, वेरी हाई, ठीक है। तो वहाँ पे अलग-अलग लेयर नहीं बनती, टर्ब्यूलेंट में अलग-अलग सब लेयर्स बनती है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ट्रू है। ये बोल रहा है टर्ब्यूलेंट फ्लो में लेमिनार सब लेयर होता है, मतलब अलग-अलग लेयर्स होती हैं, सही बात है। तो इसका होगा ए फॉल्स है, आर ट्रू है। Next is match list with list 2, हमें यहाँ पे इसको रिलेट करना है। देखो सबसे पहले तो लिफ्ट ऑन एरोफॉइल, ये संबंधित हमारा किससे है? ये हमारा संबंधित है सर्कुलेशन से, मैग्नस इफेक्ट। फिर बाउंड्री लेयर में हमारे पास मोमेंटम इंटीग्रल इक्वेशन होती है, क्योंकि हम मोमेंटम थिकनेस डिफाइन करते हैं। लेमिनार फ्लो संबंधित है हेगन पॉइजले से, और टर्ब्यूलेंट फ्लो, फ्लो आ जाएगा मिक्सिंग लेंथ से, प्रांडल मिक्सिंग लेंथ थ्योरी। तो ए मैच्ड है 3 से, बी मैच्ड है 4 से, ये 1 and 2, so C will be the correct answer. Match the calling वाले बड़े सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, मतलब उसको आप ध्यान से करें और आपको सारे भी नहीं मैच हो रहे हैं तो आप जो आपको पता है आप उतना मैच कर लो, उससे चेक कर लो, आप एलिमिनेशन से उसको इजीली कर सकते हैं। तो ये था बच्चों हमारा सेशन, मिलेंगे अगले सेशन के अंदर। अगर आपको सेशन अच्छे लग रहे हैं तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। इस टेलीग्राम चैनल पे इसका Pdf मिलेगा, वहाँ से आप इस सेशन को दोबारा रिवाइज कर सकते हैं। और अगर ये टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है, रिवाइज करते रहें। और जो हमारा वीकेंड है सैटरडे संडे, उस पर मैं और विजय सर आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक complete full length live mock test, ठीक। तो मिलते हैं अगले सेशन के अंदर, तब तक के लिए good bye and take care.